उत्तर प्रदेश के जन्पद इटावा में एक ऐसा गाउं जहां बिकासों से काफी दूर है गाउं के हालत देखकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे देखिए एक खास रुपोर्ट तो हम पारे फूत है दानों में भी पानी बार जाता है दान के बार फिर गरों में आ जाता है बच्चे नीजा बाते हैं पढनने के लिए तो देखा आपने लोग यहां के कितनी डिट सारी समस्या में जूल रहे हैं और फिर भी यहां पे अपना गोजारा कर रहे हैं किस तरीके से आप तस्वीरों में देख सकते हो यह तस्वीरे यहां के खुद ही बया करती हैं तो अब आप ये भी जान लीजिए कि ये तस्वीरें हैं हैं किस जगे की आपको बता दें कि ये जनपत इतावा की भरतना चेत्र में कुछ ही दूरी पर छोला मंदिर के पास ग्रांट छोला बसा हुआ है जो की गरीवी और विकास के नाम पर भहुत ही पीछे नजर आ रहा है संदक मारे जो आज आपके जो फिर जी टूटा बुडां पढ़ा अब जो है तो किस तरह के से आप बरसात ने देन काट ते है? किया लगरा है इसकी जानकारी आपने प्रधान जी कुझी? परदान जी को मेरे पापा बार बार गए उनके पैर भी चुए उन्होंने साब मना कर दिया तो देखा आपने किस तरीके से यहां पे लोग एक जोपड़ी में गुजारा करते हैं बरसात के मौसम में और यहां कच्छे मकान बने हुए जबकि सरकार के द्वारा आवास योजना चलाई जा रही है फिर भी इन ग्राम बास्नियों को आवास नहीं मिल पा रहा है इसका क्यारकारड जून तक आवास की सुपदा नहीं पहुंचाई जा रही है और यहाँ पे कच्छे मकान आपको नजर आते हैं और यहाँ की सपाई की बात करें तो सपाई आपको यहाँ इस तरीके से दिखाई देती है जो कि आप देख पा रहें कितनी सारी यहां पे गंदिकी पड़ी होई है जबकि सफाई अभ्यान भी चलाया जा रहा है तब भी यहां पे सफाई नहीं हो पा रही है जैसे इस ग्राम में आंगे की तरह बढ़ते हैं तो आंगे आप देख पाएंगे कि यहां पे डक्टर भीमराव अंबेटकर जी की एक मोर्ती दिखाई देगी यहां लिखा हुआ है भारतिय संभिदान अब आप अंदाजा लगा सकते हो कि इस ग्राम में कितना विकास हो रहा है जो कि डक्टर भीमराव अबेटकर जी की मोर्ती इतनी की चर्ण में खड़ी हुई है आपका क्या समस्या है आपकी अपने प्रदान को इसकी जानकारी दी कि हमारा जो घर मकान मना हुआ है पानी से गिर जाएगा क्या नाम है आपका बीरेंद जी क्या समस्या है आपके गाउं में जब बारे फूती है डानों में भी पानी बार जाता है जानके बार फिर गरों में आ जाता है बच्चे नहीं जाए पादें पढ़ने के लिए अपर दान जी ये कहते थे कि हमको गोड़ तो आप सीसी बन आप लोगों से गरीब होसे में मतलब पैसे चालर हजार पे लिए जा रहे हैं तो लेटर निके तुम बनवाए लेओ तो हम जो इंजिन पर अज़िती मौरिंग दुकान है तो थीज को थीज को थीज पर नाइस हजार उसामान लिए और साथ महीं नहीं बनवाए लेग एक आपके गाउं में आवास के नाम कारण साथ महीं नहीं लड़का इस तुपया नहीं कर पाथ हम्सक्त का केटने रुपये के मांग करते हैं गजम करते हैं इत्युन वहाज thumb करते हैं आप लोग कहां रहते हैं वर नगवाए कितिनी साल ते जोपनी में रहें अप 6ज ए सबस्कों बुथे जब बोट मांगनेा तो क्या कहते है कहते इस जैकात मुद्रण को रहे कहते आप वा जाक दारी यहां थाथ हैं में न देन कह्छो एच्छा कि मौन करते हैं उर्ट शोटे शोटे बच्य हैं आपके गरीब आदमी हम कहां ते लिए बताओ मजूरी को दंदूर मेरे बच्चा देन मार मजूरी करें संजाग बच्चन के पीट पाला है क्या समस्चा है आपकी जा है मेरी सड़क नी बनी और घर में पानी वारो मला फूटो डरो ना कालो नी मिली ना कशनी लो तो चला दि आपने लोगों की समस्याओं को सुन भी लिया होगा और देख भी लिया होगा अब देखना ही है कि इन समस्याओं का समाधान कब तक किया दाएगा